दो दीवसी इंटर बॉलिवर्ट टूनामेंट का आईजुन हुआ जिसका आज फाइनल मुकाबला हिलिनिक्टर कॉलेज और बालविद्य मंदिर इसकूल के बीच खेला गया जिसमें बाल बिद्या मंदिरी स्कोल ने 3-1 से फाइनल मुकाबले को अपने नाम कर लिया आपको बता दे नगर के बाल बिद्या मंदिरे स्कोल के पुर पुर प्रधानाचारे स्वरगे रोए मौनजॉर्स की याद में एक टूनामेंट का आयोजन चिया गया जिसमें भिलारी की चार टीमों सहीत नोटीमों ने प्रती भाग किया टूनमेंट के माध्यम से चातरों में खेलके प्रती जागुता बढ़ाना था हुकुमत एक्सप्रेस ने खिलाडियो वा आयोज को से बात की देखिए हुकुमत एक्सप्रेस की ये खास रिपोर्ट राउंड रॉग लीक पे हमारी मैचेज हुए और कल हमारी पूरे मैचेज हुए उसके बाद आज टीम फाइनल में आई वह हमारी बाल विद्या मंदर की टीम और हिंद इंडर कॉलेज संभल की टीम फाइनल में रही और बेस्ट फाइब में उन्होंने तूप थ्री प्लब व हम हर वर्ष इसको आयुजित करते रहेंगे और आप सब का सब्सक्राइब बालविद्या मंदिर में इंटर इस्कूल वालीवर्ट टूर्मेंट का और्गनाइज किया गया जो हमारे पिछले पिर्धाना चारे जी थे मिस्टर रॉय मोहन जोर्ज उनकी यात में ये पहला व बहमन पब्लिक स्कूल इसके बाद में गोया वर्ड हिंटर कॉलेज और बालविद्या मंदिर की दो टीमें इस विकार नौ टीमों ने इस पूरी टीम में प्रतिबाग किया इसमें हमने देखिए नाइन टीम्स को दो वर्गों में बटा गया पूल ए और पूल भी पूल ए में पांस टीमें थी पूल बी में चार टीमें थी सब इनी सभी पूल ए में से हिंद इंटर कॉलेज ने सैमी फाइनल में बालविद्या मंदिर की बी टीम को हरा के फाइनल म में प्रिवेज किया और आज इसका फाइनल मैच पांस सेट का फाइनल मैच किया था जिसमें तीन एक से बालविद्यमंदी ने इसमें विजय प्राफ्त की क्या नाम है जुएब मैफूद आपने बॉलिवल का मैच केला किसे मेच का आप लिंटर कैसा अलुभाव रहा किस तरह की फिराडियों का आपने बरोसा बरोसा या साथ ही जीतें कैसा किसको फ्लेम देते हैं इसका अपने कोच को जी तो कितने पॉइंट आप चार सेट के 25 सेवंटीन दूसर सेट में 25 फिप्टीन तीसरे में 25 है इस बहुत अच्छा फील हुआ क्या कहने चाहिए मैं ज्यादा कुछ नहीं बस अपने कोच का सुक्रिया करने चाहता हूं मुझे इस लेबिल तक पुचाया उन्होंने हमारी इंटर कालीज टीम का फाइनल मैच अगली वार परियास करेंगे और बेठर करने का मुहम्मद आकिप आज आपको बालगिद्या से बेच था आप भार गया क्या करन मानते हैं क्या देखते हैं किस तरह सारो एक रेगुलर की प्रेक्टिस नहीं मिल पा रहे थी हम है थोड़ा हम दो रहते हैं गाउम में रहते ह है फिर भी हम अपने अच्छे के लिए हम अपनी टीम तयार करेंगा अच्छे तरीके से और उसमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे और जी देंगे भी